दोस्तों यह वीडियो देखने के बाद आपको कंफर्म हो जाएगा कि pi को जो सीईओ हैं यानी डॉक्टर Nicolas, उनके मन में क्या चल रहा है, वह जो है क्या खुलासा कर रहे हैं, किन की किन की kyc जो है सबसे पहले कर रहे हैं और pi network की kyc को लेकर पूरा इसमें आपको अपडेट मिल जाएगा उनके ही जुबानी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं एक लाइक एक कमेंट के साथ। आप लोग से एक रिक्वेस्ट है कि टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, इसको भी ज्वाइन कर लेना। आप यार आप लोग जो है थोड़ा सा लाइक कमेंट सब्सक्राइब भी कर दिया करो। आप बस वीडियो देख के निकल जाते हो, अपना काम कर लेते हो। थोड़ा सपोर्ट आप लोग करेंगे तो और ज़्यादा हमें जो है मोटिवेशन मिलेगा और अपडेट को हम लोग जो है अच्छे तरीके से बताएंगे और न्यू न्यू अपडेट को कवर करते रहेंगे। थोड़ा सा मोटिवेशन मिलता है तो अच्छा लगता है। अभी यहाँ पे देखेंगे तो कोई जो है इंटरफेस चेंज आपको नहीं देखने को मिल रहा है, खास करके मेरे में हो सकता है कि आप लोगों में जो है जुलाई वाला अपडेट दे दिया हो, मतलब कि जुलाई, हाँ जुलाई में जो है माइनिंग रेट डिक्रीज होता है उसका दे दिया होगा ना, तो हो सकता है आप लोगों ने दिया हो, मेरे में नहीं दिया है। यहाँ पे pi टू डे का जो चैलेंज चल रहा है वो है, यहाँ पे दे रखा है। हालांकि इस पे मैंने वीडियो बना दिया है तो यहाँ से हमें कुछ लेना देना नहीं है। pi network की kyc को लेकर जो है मैं यहाँ पे आपको दिखाने जा रहा हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ अपडेट वगैरह आया है, तो कुछ अपडेट आया, लेकिन हम लोगों को इन अपडेटों से नहीं उतना लेना देना है, क्योंकि मैंने शुरू में ही बोल दिया है कि मैं इसमें केवल pi network की kyc को लेकर जो है अपडेट आपको देने वाला हूँ, तो उसी को मैं यहाँ पे दे रहा हूँ। आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए यहाँ पे देखिए आ चुकी है मेन अपडेट। आप लोग प्लीज़ एक लाइक एक कमेंट कर देना, इतना तो आप लोग कर ही देना। यहाँ पे देख सकते हैं कि recently Pi Network founder Nicolas Kokkalis respond to the latest progress of Pi KYC. Pi core team is prioritize those who have submit KYC to get fully vetted and verify first. अभी आप लोग सोच रहे होंगे कि इससे हमें कैसे कंफर्म चला कि Nicolas नहीं बोला है, तो चलिए यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ। यहाँ पे देखिए आप सबको पता है कि डेवलपर सेक्शन में आप लोग जो है कुछ क्वेश्चन वगैरह कर सकते हैं या फेक you, तो वहाँ पे जो है कि कभी-कभी Nicolas भी इसका रिप्लाई दे देते हैं क्योंकि वहाँ पे वो भी ऐड है। तो यहाँ पे देखिए किसी थ्री थ्री ट्रांसिपू टू टू वन टू करके है कोई क्वेश्चन किया है, I have been running node for the past three year, तीन सालों से जो है ये नोट, नोट पे काम कर रहे हैं, यानी कि लैपटॉप में डेस्कटॉप में, and still have not received KYC, अभी तक इन्होंने kyc नहीं पाया है। Invite despite sending petition many time. Sir Nicolas, can you tell us more about the KYC problem that pioneer are stuck. यानी कि यह कह रहे हैं कि मैं जो है नोड वाला भी हूँ और अब तक kyc नहीं हमें मिली है, मैं जो है पिटीशन भी अप्लाई कर चुका हूँ, यहाँ तक कि kyc reminder भी सेंड, सेंड कर चुका हूँ, बट मुझे अभी कोई भी kyc का नोटिफिकेशन नहीं मिला, तो बताइए क्या प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे देखिए डॉक्टर Nicolas का यही है, यहाँ पे जो है आप सबको पता है किस में आता है, ठीक है। तो ये मेन है, मतलब कि ये रिप्लाई दे रहे हैं if you are not getting, यहाँ पे देखिए एक kyc invite system में have mark you as a user associate in the past with too many fake account or other policy violation, ठीक है, पॉलिसी वायलेशन की बात की गई है। Unfortunately those case are postpone to review later because we want to do it very carefully.
अब ये इसी वजह से जो है इसको पोस्टपोन कर दिए हैं, जो है कर दे रहे हैं, पोस्टपोन कर दें और बहुत ही आराम से इसको देख रहे हैं, ठीक है। तो इसीलिए उनको जो है kyc का नोटिफिकेशन नहीं जा रहा है। इसके बाद एक और है, यहाँ पे देखिए लिखा गया है we are prioritizing getting people who have already submit KYC to get fully review and verified first. जैसा कि मेरा दूसरा आंसर है जो मैंने लिखा हुआ है कि किसकी kyc पहले होगी, तो उनकी kyc पहले होगी जो लोग अपनी kyc को सबमिट किए हैं और रिव्यू में पेंडिंग में पड़ा हुआ है, उनकी पहले वेरीफाइड होगी। यानी कि बहुत सारे लोगों की जो है kyc पेंडिंग में पड़ा हुआ है, बहुत सारे लोगों की, तो ठीक है, तो उनका अभी ये लोग रिव्यू करेंगे एंड उसको पहले वेरीफाई एंड क्लियर करेंगे, देन फिर नए में हाथ लगाएंगे। और यहाँ पे बहुत सारे लोगों का kyc इस वजह से नोटिफिकेशन नहीं आ रहा है कि उनका जो है या तो उन्हीं के नाम से फेक अकाउंट है या कुछ ऐसा है, यहाँ पे बताया गया, ठीक है। तो इन सब चीज़ों को लेकर के थोड़ा सा इशू चल रहा है pi network के kyc को पूरा मैनेजमेंट जो भी देख रहा है उसका। अब यहाँ पे Nicolas ने ही बोला है, तो इस चीज़ का थोड़ा हमें जो है पता चल रहा है कि उनके माइंड में क्या चल रहा है। यानी कि जिनका पेंडिंग में पड़ा हुआ है उनकी पहले kyc होगी, फिर किसी और की kyc होगी, यानी कि न्यू बैच तब से स्टार्ट होगा। भाई लगभग कि यहाँ पे सैंतालीस मिलियन एक्टिव पायनियर हैं और उसमें से केवल मैंने एक वीडियो में बताया हुआ था कि पाँच मिलियन ही kyc पास है, तो इस हिसाब से तो बहुत समय लग जाएगा अगर ये लोग तेज़ी नहीं लाएंगे। तो एक वीडियो में मैंने पूरा क्लियर एकदम ए टू जेड बताया हुआ है और ये एकदम सटीक डाटा है, एकदम ऑफिशियल डाटा के अनुसार। तो इसीलिए कहता हूँ कि आप लोग अगर मेरी वीडियो देखेंगे तो आपको एक ऑथेंटिक एंड वेरीफाइड न्यूज़ मिलेगी। और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना आप लोग, आप लोगों को जो है मैं रूबरू कराते रहूँगा। आप लोग जो है pi network की माइनिंग करते रहिए। साथ में आपको मैंने जो है कुछ free mining ऐप के बारे में बताया हुआ है, उनको भी जो आप लोग माइनिंग करिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा जहाँ पे आप कुछ कॉइन वगैरह अर्न कर पाएंगे, जैसे Catly और ड्रॉप चल रहा है एंड कुछ ऐसे माइनिंग ऐप है जो लॉन्च हैं, बस उनमें माइनिंग करके kyc वगैरह करके आपको उसको सेल भी करना है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जा करके चेकआउट करना और इन स्क्रीन वाले वीडियो आप लोग देखना। चलिए मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, टेक केयर, बाय।